Dosto Aaj Ki Is Video Me हम सीखेंगे कि आप अपना पैन कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका स्टेप बाय स्टेप सभी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में लाइव दिखाने जा रहा हूं। साथ ही एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपका जब पैन कार्ड बनता है तो हो सकता है आपका पैन कार्ड अलग-अलग कंपनी से बना होगा, क्योंकि पैन कार्ड अपने इंडिया में तीन ही कंपनी बनाती है, एक एन एस डी एल है, दूसरा यू टी आई है और तीसरा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पोर्टल से बनते हैं। तो मैं तीनों का प्रोसेस आपको लाइव दिखाऊंगा, जिससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिए। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलता हूं, स्टेप बाय स्टेप बताता हूं किस प्रकार आप अपना पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं।
अभी जो देख पा रहे होंगे ये एन एस डी एल का website है। अगर आपका पैन कार्ड एन एस डी एल से बना होगा तो इस website पर आना होगा, इनकम टैक्स के website से बना होगा तो इस website पर आना होगा, और यूटीआई से बना होगा तो यूटीआई के website पर आना होगा। तो इसे पता कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपके पास पैन कार्ड का अगर कॉपी होगा तो उसमें आप देखेंगे यहाँ पर लिखा होगा कि जो आपके पैन कार्ड है वो किस कंपनी से बना है। यहाँ पर देखिए ये एन एस डी एल से बना है तो एन एस डी एल लिखा हुआ है, तो आपको एन एस डी एल वाले लिंक पर क्लिक कर कर डाउनलोड करना है। अगर आपका यूटीआई के सब बना होगा तो अपने पैन कार्ड के पीछे देखेंगे तो लिखा रहेगा यूटीआई से आपका पैन बना है, यहाँ पर उसकी जानकारी मिलेगी। इसी प्रकार अगर आपका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से बना होगा तो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नीचे में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अब तीनों का क्या प्रोसेस है डाउनलोड करने का वो समझ लीजिए। अगर मान लीजिए आपको पता नहीं चल पा रहा है किसका है तो प्रोसेस देख लीजिए एक बार, आप तीनों प्रोसेस आजमा लीजिएगा, जिस भी प्रोसेस आपका डाउनलोड हो जाए समझ लीजिएगा कि उसी कंपनी के द्वारा आपका पैन कार्ड बना होगा। जैसा सबसे पहले एन एस डी एल की बात करें तो एन एस डी एल वाले लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला है एक्नॉलेजमेंट नंबर। एक्नॉलेजमेंट नंबर उनके लिए काम करेगा जो लोग अभी हाल ही में पैन कार्ड बनाए हैं, अभी तक उनके पते पर पैन कार्ड नहीं पहुंच पाए हैं, तो आपके पास रिसीविंग होगा, उस रिसीविंग से डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करिएगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको फिल करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, डेट ऑफ बर्थ का पहले यहाँ से डेट जो भी ईयर है उसे डालना है। इस कैप्चा कोड वाले जो चेक बॉक्स मिलेगा इस पर टिक करेंगे, सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को डालकर आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास पैन कार्ड पहले से ही है और आप चाहते हैं अपना डाउनलोड करना तो आपको सिंपली इस पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अपना पैन नंबर यहाँ पर फिल करना है, जो भी आपका आधार नंबर होगा उससे आपको फिल करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ से पहले मंथ चुन लीजिएगा, जो भी साल होगा उससे बताना है, नीचे आना है, इस चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है और इस चेक बॉक्स पर भी आपको टिक करना है। एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार देखेंगे आपका ई पैन डाउनलोड होने को लेकर जो आपकी डिटेल है ऑटोमेटिक यहाँ से फैच कर लेता है। अब आपको नीचे आना है। अब यहाँ पर ओटीपी आप किस पर अनवाना चाहते हैं, आप अपना ईमेल आईडी को भी देख पाएंगे। यहाँ पर कुछ डिजिट दिखा रहा है, नंबर का कुछ डिजिट दिखा रहा है, जिस पर भी आपको अनवाना है आप उसको टिक करेंगे, या चाहते हैं दोनों पर अनवाना तो बोथ को चुन सकते हैं। हम चाहते हैं मोबाइल पर अनवाना, मोबाइल को टिक करते हैं, इस चेक बॉक्स पर टिक करना है।
और नीचे में एक ऑप्शन मिलता है जनरेट OTP का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जो भी नंबर आपने दिया होगा, आपके पैन से लिंक होगा, उसका चार डिजिट दिखा रहा है, उस पर एक OTP मिला होगा, OTP को डालेंगे, वैलिडेट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा continue with paid e PAN download facility, जिस पर क्लिक करना होगा। क्योंकि अगर आपका पैन 30 दिनों से अधिक हो चुका है बना हुआ, तो वैसे स्थिति में आपको कुछ रुपए, आठ रुपए के करीब में आपको पेमेंट करना होगा। अगर 30 दिन के अंदर में अगर आप डाउनलोड करते हैं तो बिल्कुल फ्री में वो डाउनलोड हो जाएगा। इन बातों को ध्यान रखिएगा। जैसे आप इस वाले विकल्प पर क्लिक करते हैं, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, आपको पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट करेगा। पेमेंट आप दो ऑप्शन से कर सकते हैं, या तो पेटीएम से कर सकते हैं या बिल डेस्क से कर सकते हैं, जहां पर कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो हम यहां से बिल डेस्क को चुनते हैं। नीचे आना है, बता रहा है कि आठ रुपया छब्बीस पैसा आपको पेमेंट करना है। I agree करने के बाद एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू पेमेंट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, एक ऑप्शन मिलेगा पे कंफर्म का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट करेगा। आप पेमेंट आप कैसे करना चाहते हैं, net banking, credit card, UPI, या आप चाहते हैं क्यूआर कोड को स्कैन कर कर करना, तो हम क्यूआर कोड को चाहते हैं स्कैन कर कर करना, तो यहाँ पर हम उसे चुनते हैं। एक ऑप्शन मिलता है मेक पेमेंट का, जिस पर क्लिक करते हैं। ये क्यूआर कोड अपने कोई भी यूपीआई ऐप से स्कैन करेंगे, वहां से पेमेंट करेंगे। इस प्रकार ये जो आपका पेज है थोड़ा सा रिलोड होगा। इस क्रम में आपको इसको छेड़छाड़ नहीं करना है। जैसे ही आप थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार देखेंगे आपका जो ट्रांजैक्शन है कंप्लीट होता है। यहाँ से कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है generate and print payment slip, जिस पर क्लिक कर कर आप अपना स्लिप भी डाउनलोड कर सकते हैं और पैन कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपना स्लिप को डाउनलोड कर लीजिएगा और पैन कार्ड डाउनलोड करना तो ऊपर में ही आपको ऑप्शन मिलते हैं डाउनलोड ई पैन कार्ड, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है डाउनलोड ई पैन कार्ड का पीडीएफ फॉर्मेट में। आप पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं या आप एक्सएमएल में डाउनलोड करना चाहते हैं, वो मिलता है। यहाँ पर बताया गया है कि जब पैन कार्ड आप डाउनलोड करेंगे तो इसमें एक पासवर्ड लगाया गया होगा। पासवर्ड के रूप में आपको क्या डालना है, जैसे आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी होगी, आपको पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर, बिना किसी स्पेस, बिना किसी स्लैश का उपयोग आपको करना है। जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे, आपका ऑप्शन सबमिट का मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने आपका पैन कार्ड डाउनलोड होकर आ जाएगा। नीचे में आपको देखने को मिल जाएगा आपका पैन कार्ड। इससे आप यहाँ से डाउनलोड कर कर आप कहीं भी उपयोग इसका कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस एनएसडीएल का था। अब समझते हैं कि यूटीआई से अगर किसी का पैन बना है तो कैसे डाउनलोड करेंगे। तो इसके लिए इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। अब ये आपको यूटीआई वाले पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर फिल करनी है। जो भी आपका मंथ और ईयर होगा डेट ऑफ बर्थ का, वो आपको यहाँ पर बताना है। जैसे जनवरी होगा तो जीरो वन और 2002 होगा तो जीरो जीरो टू आप यहाँ पर लिखेंगे इस अनुसार। बाकी यहाँ पर ये जो ऑप्शन है इसको ब्लैंक छोड़ना है। कैप्चा कोड जो मिल रहा है उसे फिल करना है। एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका PAN number, mobile number, email ID देखने को मिलेगा। आपको कैप्चा कोड डालना है और आप अपना OTP किस पर अनवाना चाहते हैं, चाहते हैं कि ईमेल मोबाइल दोनों पर आए तो इस दोनों वाले ऑप्शन को टिक रहने देना है। एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है एग्री करने का, इस चेक बॉक्स पर टिक करें। एक ऑप्शन मिलेगा गेट ओटीपी का, जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी रिसीव हुए होंगे, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है या ईमेल पर आया होगा तो उसको फिल कर कर सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। इसमें भी सेम रूल है, अगर आपका पैन तीस दिनों का अंदर बना है तो आपको कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मान लीजिए तीस दिन से अधिक हो चुका है तो आठ रुपये छब्बीस पैसा का पेमेंट करना होगा। इसके लिए पेमेंट आपको देखने को मिलेगा, अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर आपको टी करना है, ऑप्शन मिलेगा कंफर्म पेमेंट का, जिस पर क्लिक करना है। अब आपके नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, ओटीपी को फिल करेंगे, सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इसका जो स्लिप है आपके सामने आ जाता है, जिसमें आपका जो एप्लीकेशन नंबर है देखने को मिलेगा, पैन नंबर का कुछ डिजिट मिलेगा और जो ईमेल आईडी आपका लिंक होगा उस ईमेल आईडी को यहाँ पर दिखाया जा रहा है। इसी ईमेल आईडी पर एक लिंक आपको भेजा गया होगा, वहीं से आपको पैन कार्ड डाउनलोड होगा। इसमें भी बताया गया कि पैन कार्ड जब डाउनलोड करेंगे तो इसमें पासवर्ड होगा, पासवर्ड में वही आपको डालना है जो डेट ऑफ बर्थ होगा, तो पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर आपको इस अनुसार आपको फिल करनी होगी। तो चलिए यहाँ से क्लोज करते हैं। इस प्रकार एक मेल आएगा यूटीआई के तरफ से, जिसमें देखेंगे दो पीडीएफ होंगे। यहाँ पर आपकी पैन का ई पीडीएफ भेज दी गई है, आप इस मैसेज को ओपन करेंगे और इस मेल में देखेंगे यहाँ पर आपको ये पीडीएफ आ चुका है, इसको आप डाउनलोड करेंगे। फिर वही पासवर्ड आपसे मांगे जाएगा, पासवर्ड आप डालेंगे, सबमिट करेंगे, पैन आपका ओपन हो जाएगा। इस प्रकार आप यूटीआई का पैन जो है इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अब आइए समझते हैं कि अगर आपका पैन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से बना है तो उसे कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। इसके लिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाला जो लिंक मिलता है जिसके सामने आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा और यहीं पर देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है चेक स्टेटस और डाउनलोड पैन का, जिसके नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। आपको अपना आधार नंबर डालना है, एक ऑप्शन कंटिन्यू का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। आपके नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे, कंटिन्यू वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। इस प्रकार ओटीपी आपका वेरीफाई होता है। उसके बाद देखेंगे आपका जो पैन है यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब इसे देखने के लिए यहाँ पर व्यू का भी ऑप्शन है, डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड ई पैन का भी ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं और इसे डाउनलोड कर सकते हैं। पैन कार्ड आपका डाउनलोड हो चुका है। पासवर्ड के रूप में वही आपका डेट ऑफ बर्थ, पहले डेट, मंथ, ईयर को डालकर सबमिट करेंगे, आपका पैन डाउनलोड हो चुका है।
साथियों, अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि किस प्रकार आपको पैन कार्ड को डाउनलोड करना है। उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। कहीं भी कोई डाउट या कन्फ्यूजन है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।